हाई फ्रेंश ओनलाने प्रेप्रेशन! वीथालती में आप सभी का बहुत बहुत शागत है ! ये आपका सितेट और यें śphas। अपका सिकटत के लिए है और ये मिरुट की बात कर आका सीसे शुक्षा सास्थ का है तो प्लीज आप इस वीडियो को बाच करिएगा तो चलेए इंपॉर्टेंट M.C.Q इसके ले लेते हैं और उसके पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेज़ें वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए तो यहां पर तोरा सदेख लेते हैं कि समावसी शिक्षा का मतलब क्या होता है समाबशी शिक्षा का मतलब इसी सिक्षा कहलाता है ठीक ही चलियाग यह देख लेते questions कौन-कौन से हैं दिव्यांग विविद्था आयाम से संबंधित कथन हैं अब यहां पे आपको बताना है क्या चीजे दिव्यांग विविद्था आयाम से संबंधित हैं कौन सा राइट एंसर होगा तो देखे इसका जो राइट एंसर है वो आप कड़ी हो जाएगा यानि उप्योत सभी यह मानता है कि कोई भी दूसरे के समान नहीं है प्रत्य व्यक्त में कुछ भी सिष्टे हो जना होती है और दिव्यांगता समाजिक विविद्था का एक आयाम है तो तीनों चीजे विलकुन राइट हो हो जाएंगी दिव्यांग विविक्ता आयाम से ठीक है दिव्यांगता का समाजिक प्रत्य दिव्यांगता को किस रूप में देखता है दिव्यांगता का समाजिक जो प्रत्य होता है जो दिव्यांग व्यक्ति होते हैं उनको किस रूप में वो देखता है तो देखिए इसक कुछ व्यक्ति जो होते हैं वो जन्म से ही दिव्यांग होते हैं हैं ठीक है ना और जो कुछ व्यक्ति होते हैं जन्म के बाद किसी दुरगटना से किसी चोट के लगने से किसी रिजन किसी वज़े से हैं दिव्यांग हो जाते हैं तो जैवकी और समाजिक दोनों गटनों का सम परिणाम नहीं है तो देखिए इसका जो राइट एंसर है ये दी हो जाएगा आपका पूर जन्व के कर्म का परिणाम दिव्यांगता नहीं है बलकि दिव्यांगता की कारण कौन-कौन से है तो यह धिंसा से दिव्यांगता यानि की हैंडिकेप होते हैं लोग दुरघटना स से जैवी विक्रिस से चोट लगने से किसी भी वरीजन से जब बाड़ी का एक पार्ट जो होता है उनके साथ नहीं होता है कर जाता है तो दिव्यांगता की निमने परिणाम में पूर जम के कर्म नहीं है ठीक है दिव्यांगता का एक प्रकार कौन सा नहीं है तो कि आर्थि का दिव्यागता चे कोई मतलम नहीं है तो दिव्यागता का एक प्रकार आतिक नहीं है बलकि मांसिक सारीरिक और समाजिक जोय दिव्यागता के प्रकार होते हैं ओके श्रवण वादिता एवं बदिरांदिता किस प्रकार की अच्छमताएं हैं आपको बताना है तो इसका जो श्रवड बादिता सुनने डियार लोगों को होती है, लोग स्वैजर्णरी बूलते हैं, वो समझ तो लेते कि सामने वाला कुछ बोल רק लेकिन क्या बॉल रहा है वो समझ नहीं पाते हैं कुछ गल्स रमझ लेते हैं तो ये स्रवड बाद बदिरानता एक शंबेद तरह यहो जाएगा क्योंकि यह शंबेद्नात्मक का मतलब शंबेद्ना से प्रकार की दिव्यांगता की दिव्यांगता है तो देखे इसका जो राइट एंसर है वो हो जाएगा सारी रिक्यानी सिरेवर बलसी और लोको मोटोर जो है वो सारी रिक दिव्यांगता के अंतरगत आता है अगला कुश्चन देख लेते हैं वारे निश कुश्चन है कि बौधिक दिव्यांगता है बौधिक दिव्यांगता क्या है तो देखे बौधिक दिव्यांगता जो है संग्यानात्मक दिव्यांगता के अंतरगत आती है और हर बार हम आपको बताते हैं संग्यानात्मक का सिक्षण में कमी है जिसके तहट बच्चों को संग्यानात्मक कार्यों में घटिया निर्देश दिये जाते हैं किसके अनुसार जो अधियम विक्रित का कारण सिक्षण में कमी माना जाता है और बच्चों को संग्यानात्मक कार्यों में घटिया निर्देश दिये जाती है किस कि निकितorters ने ने कटाने एकथन आपको बताना य outlets sarg shout इंगेलमाण जो है उन्होंने कफन कहन था निकंटी कि अगरीन कोolly दोस्टी का वहां कि संबंदीते स्क हुप्त जो in a कड़िन से संसे संबंदी तेशिए अगला कुश्चन ले लेते हैं इसमें कि भारत में दिव्यांगता संबंदी प्रमुख मुद्दा है तो भारत में दिव्यांगता संबंदी प्रमुख मुद्दा क्या है तो देखे इसका जो राइट एंसर होगा इसका राइट एंसर डी हो जाएगा यानि कि जो आपका अव सम्रचनात्मक है भावात्मक है परिवेशी समावेशन ये सभी दिव्यांकता संबंदी प्रमुख मुद्धे भारत में होते हैं अगला कुशन देख लेते हैं कि सम्मिधान के किस अनुशेद में सिक्षा के मूल अधिकार दिया गया है हमने हर बार कहा कि very important questions आपके लिए है तो right answer होगा 21 या तो का कह लिजे या फिर 21 ए कह लिजे इंगलिस में ए और हिंदी में आएगा तो का आएगा तो इसका जो right answer हो जाएगा 21 का है 21 ए में सम्मिधान के किस अनुशेद में समावेशी सिक्षा का अधिकार उल्ले की थे हैं वही सिक्षा का अधिकार सम्विधान के किसमें उल्ले की थे यह आपको बताना आया तो राइट एंसर हो जाएगा जो आपका 86 संविधान संसोधन है उसके द्वारा जो है यह विवस्था की गई थी कि 6 से 14 वज के सभी बालकों को ने शिल्केवं अनिवार शिक्षा दी जाए भारती संविधान के किस अनुशेद में अलप संक्यकों की सेक्षिक तता सांस्कृतिक उन्नत की विशेश विवस अगला कुश्चन देख लेते हैं कि अनुशेद 29 के अंतरगत किस अधिकार को शामिल किया गया है तो देखिए अनुशेद 29 के अंतरगत जो है आपके समान सेक्षिक अधिकार को शामिल किया गया है सुची जातो जनजात के सेक्ष्ट था आतिक उन्नत की विवस्था की गई है तो इसका जो राइट एंसर है वो हो जाएगा अनुशेद 46 ओके अगला कुश्चन ले लेते हैं कि संभिधान के किस अनुशेद में सिक्षा की विवस्था की गई है अर्थात किसी विशेज धार् ठीक सब्सकी सभी इ लिए धर्म ईसको ना जोड़ा जाये तो धार्मिक शिक्षा का निशय है जिश दर्मे अर्डव क्षेद में और धार्मिक शिक्षा ना दी जाये तो अनुशेद में इस बात को कहा गया है तो इसका जो राइट एंसर है वो हो जाएगा अनुशेर 28 में कहा गया है ओके राष्टी पाट चर्या की रूप रेखा 2005 की अनुशार कक्षा में सिख्षक की क्या भूम का होनी चाहिए तो इसका राइट एंसर हो जाएगा एक प्रेरक के रूप में ठीक है जो आगी क प्रतिवावन बालकों के पहचान की जा सकती है तो देखे इसका जो राइट एंसर होगा वो होगा आपका A and B दोनों यानि कि बुद्धी परिशन के दोना और प्रवधी परिशन के दोरा इन दोनों के दोरा प्रतिवावान बालकों की पहचान की जाती है अगला कुश्चन ले लेते हैं समस्यात्मक बालक कौन नहीं है ठीक है तो इसका जो राइट एंसर है वो आपका हो जाए सी हो जाएंगा चाही थांग हो प्रतिवासाली च कला किलर नहीं समस्यातों करते है यौरे बच्चे करने वाला बच्चा क्या है तो इसमें कौन नहीं है तो जो पिछुड़ी बालक है और प्रत्र निश्क कुशन देख लेते हैं कि बालकों के समस्यात्मक का कारण है बालकों की समस्यात्मक का जो कारण क्या होता है तो देखिए इसका जो राइट एंसर ये D हो जाएगा B and C यानि अत्तधिक प्यार और न कि रहाक दिख को Um की बालकों के समस्यात्मक का में कारण है नम हसका जो लगतार किसी भी छेत्र में अपनी कार्ण कहते हैं किषागर्या प्रतिवावन बालक कहीं किसका है तो देखीए इसार जो राइट राइट हैक्डो का अभी ज़ुक्ता दिखाई देते हैं तो देखिए इसका जो राइट एंसर है वो आपका हो जाएगा बाले अवस्था बाले अवस्था में पता चल जाता है कि बालक कैसा है पढ़ने वाला है या नहीं है ठीक है मौलिक्ता का गुण है मौलिक्ता का गुण क्या है तो देखिए मौलिक्ता का जो गुण ह आशहजंस जो बालक होते हैं बालको की श प्रतिभाशाली बालकों की सिक्षण विधी अब आपको यहां पे बताना है क्या है तो देखे इसका जो राइट एंसर है वो हो जाएगा A and B दोनों यानि गतिवर्दन और संपन्नी करना है मंद गति से सीखने वाले बालकों की सिक्षा के लिए क्या कदम उठाना चाहिए जो मंद गति से बालक सीखते हैं उनके लिए क्या ऐसे कदम उठाना चाहिए क्लास में ठीक है न सीखने के लिए तो इसका जो राइट एंसर है वो हो जाएगा A and B दोनों यानि कि आवासी विध्याल है और विशेश विध्याल है दोनों तरह की विध्याल है उनके लिए खोलने चाहिए मंद गति सीखने व विवस्था होने चाहिए ताकि उनको एक्जाम्पल के द्वारा समझाया जाया वो समझ सके आराम से किस प्रकार की बालक अस्वस्थ एवं असमायोजित बिवहार करते हैं और ऐसे बालक किस कटेगरी में आते हैं जो अस्वस्थ होते हैं और असमायोजित बिवहार करते है तो इसका right answer आपका हो जाएगा d यानि जो पिछड़े बालकों को इंकित करती है तो बुद्ध लब्ध यहाँ पे बताने है पिछड़े बालकों की बुद्ध लब्ध कितनी होती है यह question पूछ रहा है तो देखे इनकी 90 से 110 होती है आप बुद्ध लब्ध पिछड़े बालक कि ठीक है ना कि इतनी होती है 9610 होती है सेक्षने कुपलब्दी का अस्तर पिछड़े बालकों में जन्मजात योगता की तुल्णा में क्या होती है तो इसका जो राइट एंसर है यह हो जाएगा निवनतम होती है अपनी कमी को लेकर पिछड़े बालक में कैसी भावना देखी गई है यानि वो पिछड़े होते हैं पढ़ने में बहुत ही कमजोर होते हैं ना के बरावर होते हैं तो वो अपने में कैसा फिल करते हैं यह चीज यहाँ पे कि अपनी कमी को लेकर पिछड़े बालक में कैसी भा बुद्दी को परिभाशित करते हैं उकसं पराइड बुद्ध को करते हैं ऐसे बालक के हों मांसिक-मंद SNY-2 पस्थित होता है सेक्षिक मंता का मोंक विद्याले में देखा गया है विशिष्ट वालकों के लिए सिक्ष्ण विवस्था होनी चाहिए तो इसका जो राइट एंसर है वो आपका मंद बुद्धि बालक के इतना होता है तो देखे उप्योगते सभी आनि जो जड़ बुद्धि के बालक होते हैं 0-25 मूर अब बुद्धि के जो बालक होते हैं 25 153 तो मंद बुद्धि बालक के नतरगत यह तीनों आते हैं तो समय हो जाएगा चली एगला कुशन देख लेते हैं कि छात्रों की संक्या विशिश कक्षाओं में होती है कितनी विशिश कक्षाओं में चात्रों की संक्या कितनी होती है यह आपको बताना है तो उसका जो राइट एंसर हो जाएगा एक से 20 होती है टिक है विशिष्ट कक्शाओं में यानि जहां पर इस तरह के बालवों को पढ़ाया जाता है वहां पर छात्रव के संक्या एक से 20 होनी चाहिए मंदता या सैक्षिनिक पिछलापन एक गंभीर कारण है मंदता या सैक्षिनिक पिछलापन एक गंभीर कारण है तो किस चीज के लिए गंभीर कारण है यह तो देखें निर्ण शामान बुद्धिवालों के लिए मंदता है सैक्षिनिक पिछलापन एक गंभीर कारण बनता है जिभ्यांग विद्यारतियों के समचित विकास के लिए अप धिज्ण विद्यार्ती होते हों थे उनके समचित विकास के लिए क्या करना चाहिए, तो देखिए इसका राइट एंसर आपका हो जाएगा जी यानि उन्हें शामान विद्यातियों के साथ ही विसेज ध्यान देते छिक्षा प्रदान करनी चाहिए वह यह रूल भी है आपका कि जो दिव्याग विद्यान देना चाहिए ऐसे बालपों पे तो फ्रेंड्ट यह थ इसा से संबंदित है कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा वीडियो को नाइक करिए एंड शेयर करें चलों को सब्सक्राइब कर लिए इगनुस से रिडेटेट को इन्फॉर्मेशन चाहिए हो तो हमाई दूसर चैनल को करियर गाइड़न्स को सब्सक्राइब कर लिए अन अकेड़ी में में फालो कर लिए चलिए फिर नेस्ट वीडियो ने इन्फॉर्मेशन के साथ फिर आपसे मिलते हैं तब तक के लिए टिक केर वाए